लालू प्रसाद यादो के चोटे बेटे तेजस्वी यादो की शादी के बाद अब तमाम तरह से सवाल खड़े होते नजर आ रहें इस बीच ये देखा जा रहा है कि तेजस्वी यादो ने आखिरकार कुछ चुप तरीके से शादी क्यों न चाहे ये सवाल इसले भी खड़े हो रहें क्योंकि लालू यादो के बड़े बेटे तेज परताफ यादो की शादी को बड़े ही धूमधाम तरीके से आयोजित क्या गया था बड़े ही धूमधाम तरीके से कई बड़े राजनीतिक पार्टी की नेताओं को भी आमंत्रण भेजा गया था लेकिन इस बीच अगर देखा जाये तो बहुत बड़े हद तक तेजस्वी यादों की साधी में साध्गी दिखाये दिया और बहुत कम लोगों को आमंत्रित किया गया इस पर तेजस्वी यादों ने खुल कर बताया कि वो और उनका परिवार नहीं चाहता था कि उनकी शादी में जादा भीड़ भार किया जाए तेजस्वी यादों ने कहा कि वो चाहते थे कि उनकी पतनी रेचल की जो शादी हो रही है उसमें कम लोग शामिल हो परिवार के लोग ही शामिल हो ताकि परिवार के लोग आपस में एक दूसरे के बीच समनवय बिठा सके दोनों के बीच वैचारिक जो इस्थतियां है वो ठ ठीक ठाक हो सके हारा की अगर देखा जाये तो तेजस्वी यादों की शादी के बाद उनकी पतनी रेचल ने भी मीडिया से बात की है और रेचल ने भी मीडिया से बात करते वे बताया कि वो तेजस्वी यादों से शादी करके बहुत खुश है और वो जानती है कि तेजस्व भी बहुत अच्छे नेता हैं और आगे देश के लिए बहुत अच्छा करते नजर आएंगे SPN 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट